स्टाम्प विक्रेता का लाइसेंस कैसे और किस प्रकार से लें? यदि आपके जहन में भी ये सवाल है और आप भी स्टाम्प विक्रेता बनना चाहते हैं, स्टाम्प विक्रेता का आप भी अपने नाम से या अपने किसी रिश्तेदार के नाम से लाइसेंस लेना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत उपयोगी है। इसको पूरा लास्ट तक देखें और समझें कि स्टाम्प विक्रेता बनने की प्रक्रिया क्या है। स्टाम्प विक्रेता का लाइसेंस है वो राज्य सरकार के द्वारा जारी किया जाता है, ना कि केंद्र सरकार के द्वारा। राज्य सरकार के द्वारा जिस अधिकारी के द्वारा स्टाम्प विक्रेता का लाइसेंस किया जाता है वो उप महानिरीक्षक होता है पंजीयन एवं मुद्रांक शाखा का। आपका जो भी जिला हो आपको अपने जिला हेडक्वार्टर पर मिलेगा या संभाग हेडक्वार्टर पर मिलेगा या दो तीन जिलों का बनाया होता है उसके अंदर वो जिला अधिकारी होता है वो मिलेगा। तो आपको उसके पास आवेदन करना होता है। उसका आवेदन किस प्रकार से किया जाता है ये बाकी शर्तें हमने वीडियो के आगे देखी। जिसके नाम से आप लाइसेंस लेना चाहते हो उसने 21 वर्ष की उम्र पूर्ण कर चुकी हो, वो 21 साल का हो चुका हो, पहली शर्त तो ये है। दूसरी, उसकी शिक्षा कम से कम दसवीं पास जरूर हो। तीसरा, जिस भी राज्य से आप लेना चाहते हैं उस राज्य का मूल निवासी होना जरूरी है। चौथी शर्त यह है कि तहसीलदार के द्वारा हैसियत प्रमाण पत्र जारी किया जाता है। तहसीलदार के द्वारा जारी किया गया एक लाख का कम से कम उसका हैसियत प्रमाण पत्र हो कि उसकी हैसियत एक लाख रुपए तक की हो, ये प्रमाण पत्र जरूरी है। ये चौथी शर्त के अंतर्गत आता है। पांचवी शर्त के अंतर्गत आता है जिला पुलिस अधीक्षक, सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस एसपी के द्वारा चरित्र प्रमाण पत्र जो जारी किया जाता है वो चाहिए। छठे नंबर पर आता है आपको मूल निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए। सातवें नंबर पर आता है जिला ई मित्र जो सोसाइटी होती है उसके द्वारा अनुशंसा पत्र जारी किया जाता है, वो आपके पास होना चाहिए। आठवें नंबर पर आता है कि हर साल कम से कम पचास हज़ार रुपये का स्टाम्प तो आपको खरीदना ही खरीदना होगा। इसके लिए आपको एक शपथ पत्र देना होता है। नौवीं शर्त होती है आवेदन फार्म ए भरना। अच्छी तरह से भरना जाना चाहिए ये फार्म, जिसके अंदर जो भी जानकारी मांगी गई है वो आपको सही तरीके से इस फार्म के अंदर भरनी चाहिए। दसवें नंबर पर जो फार्म की एक निर्धारित कोर्ट फीस होती है वो देनी होती है। ग्यारहवें नंबर के अंतर्गत आता है दो सामाजिक प्रतिष्ठान व्यक्ति या गजेटेड ऑफिसर, जो गजेटेड अधिकारी होते हैं उनके द्वारा जो चरित्र प्रमाण पत्र जारी किया जाता है वो दो चरित्र प्रमाण पत्र आपको लगते हैं। इनके अलावा किसी प्रकार का और कोई डॉक्यूमेंट की जरूरत नहीं होती।